नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। तो दोस्तों आज के वीडियो में पढ़ेंगे हवेली स्थापत्य के बारे में। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान में जितनी भी हवेलियां हैं उनके बारे में आज के इस वीडियो में पढ़ेंगे। ज़्यादा समय नहीं लगेगा, वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, आप जिस भी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और राजस्थान के कला व संस्कृति है आपके टॉपिक में, तो हवेलियों से संबंधित आपके क्वेश्चन जरूर आता है। तो एक या डेढ़ पेज का ये वीडियो है, आप इस वीडियो को जरूर पूरा देखिए। तो शुरुआत करते हैं। राजस्थान के नगरों में सामंत और सेठों ने भव्य हवेलियां बनवाई। जयपुर की हवेली परंपरा इतनी प्रसिद्ध हुई कि बाद में शेखावटी के धनिकों ने अपने अपने गांव में विशाल हवेलियां बनाने की परंपरा की नींव डाल दी। रामगढ़, नवलगढ़, फतेहपुर, मुकुंदगढ़, मंडावा, पिलानी, सरदार शहर, रतनगढ़, लक्ष्मणगढ़ आदि कस्बों में विशाल हवेलियां बनना प्रारंभ हो गई। दोस्तों ये सब कस्बे आपके शेखावटी एरिया के हैं और यहाँ पर भव्य हवेलियां बन चुकी हैं। तो दोस्तों अब आप पढ़ेंगे बढ़िया तरीके से जैसलमेर की। यहाँ पर दोस्तों आप चाहे प्री बी एस टी सी देखिए, चाहे कोई किसी भी प्रकार का एग्जाम देखिए, यहाँ से प्रश्न आता है जैसलमेर से। जैसलमेर की सालिम सिंह की हवेली, नथमल की हवेली और पटुओं की हवेली। जी हाँ दोस्तों, पटुओं की हवेली का ज़्यादा प्रश्न पूछा जाता है और या फिर सालिम सिंह की हवेली का क्वेश्चन आता है। तो दोस्तों जैसलमेर की सालिम सिंह की हवेली, नथमल की हवेली और पटुओं की हवेली तो पत्थर की जाली एवं कटाई के कारण, पत्थर की जाली है और फिर कटाई के कारण आज दुनिया भर में प्रसिद्ध हो गई है। इसी प्रकार बंसी पत्थर की बनी करौली, भरतपुर, कोटा की हवेलियां भी अपनी कलात्मक संगत राशि के कारण अद्भुत हैं। बाद में बाद के वैष्णव मंदिर भी हवेली शैली के आधार पर ही बने, इसलिए विशाल हवेलियां मंदिरों के रूप में आज जगह जगह दिखाई देती हैं। जी हाँ दोस्तों, अब यहां से प्रश्न बनने के चांस। बीकानेर की प्रसिद्ध बछावतों की हवेली, तो आपसे ये प्रश्न सीधा पूछ सकते हैं, बछावतों की हवेली कहाँ स्थित है? तो आपका सीधा उत्तर हो जाएगा बीकानेर। बछावतों की हवेली सोलहवीं सदी के उत्तरार्ध में कर्ण सिंह बछावत द्वारा बनवाई गई। इसके अलावा बीकानेर में मोहता, मूंदड़ा, रामपुरी आदि हवेलियां अपने शिल्प वैभव के कारण विख्यात हैं। और दोस्तों बछावतों की हवेली के अलावा बीकानेर के अंदर आपकी मोहता, मूंदड़ा और रामपुरिया ये हवेलियां प्रसिद्ध है।
बीकानेर की हवेली हवेलियां लाल पत्थर से बनी है। किस पत्थर से? लाल पत्थर से। इसकी इनकी सजावट में मुगल, किशनगढ़ एवं यूरोपीय चित्रशैली प्रयुक्त हुई है। तो दोस्तों बीकानेर की जितनी भी हवेलियां हैं उनमें कौन सी कौन कौन सी चित्रशैली प्रयुक्त हुई है? एक तो मुगल है, किशनगढ़ शैली है और यूरोपीय चित्रशैली प्रयुक्त हुई है। चलिए आगे देखते हैं। तो ये आपकी मंडावा हवेली का चित्र दे रखा है इस पुस्तक के अंदर और इसके आगे पढ़े हैं। यहाँ पर आपके शानदार प्रश्न बनते हैं। शेखावटी की हवेलियां अपने भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं। तो दोस्तों कहाँ की हवेलियां अपने भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध हैं? तो वे आपकी है शेखावटी की। नवलगढ़ की हवेलियों में रूपनिवास, भगत, जालान, पोदार और बघेरिया की हवेलियां प्रसिद्ध है। कहां पर? नवलगढ़ में ये सब हवेलियां प्रसिद्ध हैं। उसके बाद में बिसाऊ झुंझुनू में नाथूराम पोदार की हवेली, नाथूराम पोदार की हवेली कहां पर है? बिसाऊ झुंझुनू में की हवेली। सेठ जयदयाल केठिया की तथा सीताराम सिंगतिया की हवेली विख्यात है। तो बिसाऊ झुंझुनू में आपके नाथूराम पोदार की और सेठ जयदयाल केठिया की तथा सीताराम सिंगतिया की हवेली प्रसिद्ध। तो दोस्तों यहाँ पर ऐसी ये प्रश्न आजकल इस प्रकार के पूछे जाते हैं। फिर है डूंडलोद झुंझुनू में सेठ लालचंद गोयनका, कहां पर? डूंडलोद झुंझुनू में सेठ लालचंद गोयनका। मुकुंदगढ़ झुंझुनू में सेठ राधाकृष्ण एवं केसरदेव केसरदेव कानेडिया की हवेलियां है। कहां पर? मुकुंदगढ़ झुंझुनू में सेठ रामकृष्ण एवं केसरदेव कानेडिया की हवेलियां है। फिर चिड़ावा झुंझुनू में बगड़िया की हवेली, चिड़ावा झुंझुनू में कौन सी है? बगड़िया की हवेली। फिर महनसर झुंझुनू की, ये प्रश्न हमेशा काफी बार परीक्षा में पूछा जाता है। महनसर झुंझुनू की सोने चांदी की हवेली, सोने चांदी की हवेली कहाँ स्थित है? महनसर झुंझुनू में। तो ये प्रश्न हमेशा आता है। फिर है श्री माधोपुर शिखर की, श्री माधोपुर शिखर में पंसारी की हवेली प्रसिद्ध है, सुप्रसिद्ध है वो भी। तो पंसारी की हवेली कहाँ स्थित है? श्री माधोपुर शिखर। फिर लक्ष्मणगढ़ शिखर की चार चौक की हवेली व चेतन राम की हवेली भी दर्शनीय है। फिर लक्ष्मणगढ़ शिखर में ये दो हैं, एक चार चौक की हवेली और चेतन राम की हवेली प्रसिद्ध है। इसके बाद पढ़ते हैं आगे। अब आपका इतना ही है टॉपिक, जरूर देखते रहिए। सीकर में गोरीलाल बियाणी की हवेली, सीकर में कौन सी है? गोरीलाल बियाणी की हवेली। और रामगढ़ सीकर में ताराचंद रुइया की हवेली और फतेहपुर सीकर में नंदलाल देवड़ा की हवेलियां भी समकालीन भित्ति चित्रों के कारण प्रसिद्ध हैं।
चुरू की हवेलियों में मालजी का कमरा, मालजी का कमरा हवेली है जो कहां पर है? चुरू। रामनिवास गोयना की हवेली, रामनिवास गोयना की हवेली कहां पर है? चुरू में। मंत्रियों की हवेली इत्यादि विख्यात है। अब दोस्तों आते हैं जोधपुर में। जोधपुर में बड़े मियां की हवेली, जोधपुर में किसकी हवेली है? बड़े मियां की हवेली, पोखरण की हवेली, राखी हवेली और उसके बाद में है टोंक की सुनहरी कोठी। सुनहरी कोठी कहां पर है? टोंक में। उदयपुर में बागोर की हवेली, जयपुर में नटानियों की हवेली, जयपुर की नटानी की हवेली प्रसिद्ध है। फिर है रत्नाकार पुंडरीक की हवेली, पुरोहित प्रताप नारायण की हवेली भी हवेली स्थापत्य के रूप में दिखाई देते हैं। तो ये दोस्तों हवेलियां हैं, तो बहुत ही शानदार, इनमें से आपके प्रश्न बन जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आपको ये, आपके पास ये पुस्तक नहीं है, कक्षा दस में जो प्रचलित पुस्तक है राजस्थान का इतिहास एवं संस्कृति नामक पुस्तक है, अगर आपके पास नहीं है तो इसकी पीडीएफ आप लोगों को हमारे Telegram channel Sarswat ji education पे इसकी पीडीएफ में डाल दूंगा। अगर आपके पास ये पुस्तक नहीं है तो, अगर आपके पास ये पुस्तक है तो आप इस पुस्तक में से इस पीडीएफ, इस टॉपिक को पढ़ सकते हैं। और दोस्तों ऐसे ही मैं वीडियो और लेकर आऊँगा, आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि समय-समय पर एजुकेशन से संबंधित जानकारी आप लोगों को मिलती रहेगी। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखें। और आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।